तो रक्षा विवस्था तयार की गई है बाहर पेरा मिलिटरी की टीम जो हैं जो जवान हैं वो तैनाथ हैं ताकि किसी भी प्रकार की कोई विवस्था ना हो इसकी पूरी नगरानी चारो तरफ की जा रही है तो यहाँ पर देखिए क्योंकि पूरे दिन आज उसी पर रहेगी हमारी नजर किसकी बनेगी सरकार यानी हर्याना की जनता क्या तैक करने वाली है तो आज आएंगे विदान सभाथ चुनाव के नतीजे यह बड़ी खबार आपको बता दे जहाँ सुबह 8 बजे से शुरू हो जाएगी मत करना तो आज विदान सभाथ चुनाव के रजल्ट पहले पोस्टल बैलिट की गिंती होगी ईविएम सुबह 8 बजे कुलेगी यानी 8 बजे से सब़से पहले पोस्टल बैलिट सी गिंती उसके بعد 8 बजे और साड़े ऑट बजे एवियम खुलेगी काउंटिन को ले करके पूरी व्यवस्थाएं तेईस कर ली गई हैं। सुबै आठ बजे से चुरू हो जाएगी मतों की गिंती जिस पर सभी की हैं निगाएं क्या जनता का है फैसला किसके सर्ताथ सजेगा और किसको जनता दरकिनार कर देगी ये आज देखने वाली बात होगी क्योंकि देखिए मतदान के दिन जिस तरीके से परसेंटेज देखने को मिले हैं उसके बाद अब सभी की निगाहें इसी बात पर टिकी है आठ ऑक्टूबर यानि आज के दिन जनता क्या फैसला सुनाती है बीजेपी, कॉंग्रेस या अन्ने सभी दल के इस प्रकार से अपना दमखम जो दिखाते नजर आए उसका असर कितना जनता पर परा जनता ने कितना उन्हें पसंद किया है उस पर सबकी निगाहें जो हैं वोट्टिकी रहने वाली हैं तो आज विधान सभा चुनाव के नतीजों आने हैं इन नतीजों में क्या कुछ निकल कर सामने आएगा ये देखने वाली बात होगी क्योंकि आज जो दिन है वो दिन है फैसलो का दिन तो आज के इस दिन की पूरी तैयारी का प्रिलम में वक्त से चल रही है और इसी पार सब की निगाहें चिकी हुई है एक्जिट पोल के जो आकड़े सामने आए हैं उसके बाद से कॉंग्रेस ज्यादा ही खुश नसर आ रही है वाजपा के लिए जरूर ये चिंता की लखीरे बनाने वाली एक्जिट पोल लेकिन कॉंग्रेस जहां इसका का दिन है देखने वाली बात होगी कि किसका विश्वास जीतता है और किसके विश्वास पर जो जनता का पैसला है वो भारी पड़ जाता है वहीं आपको बता दे कि हरियाना में 19 ऐसी सीटे हैं जिसका समीकरन कुछ खास तोर पर ही बनता नजर आ रहा है क्योंकि हरियाना मे यह जो 19 सीटे हैं वो काफी बहतरीन खेला कर सकती है ऐसी उमीद जानकारों के द्वारा लगाई जा रही है एक एग्जिट पोल एजिंसी के मताबिक इन सीट को ले करके एक तरह की जो आकड़े सामने आए हैं उसके बात हर कोई इसको ले करके कुछ लोग खुश हैं तो करा मुकाबला है वो भाज़पा कॉंग्रिस के बीच में है प्रदेश के कारेबाक सीएम नायप सैनी भी मान चुके हैं कि कुछ सीटों पर कड़ा मुकाबला था उनका कहना है कि ये सीट हम जीत जाएंगे लेकिन हम जीत जाएंगे ये विश्वास ज़रूर यहां पर नाय जियाना के बारा सर्वे में कॉंग्रिस की सरकार बनती हुई दिख रही है वहीं पार्टी के को भी 56 सीटे मिलती हुई नजर आ रही है भाजपा बहुमत से काफी दूर नजर आ रही है जियाना के बारा सर्वे में कुछ ही गंटों का ये वक्त बचा है जिब लिकुल कुछी गंटों का वक्त बचा है आठ बजे से मतगरना शुरू हो जाएगी मतगरना की अगर बात की जाए तो हरियाना की 90 विधान सभा को लेकर के जो 5 तारीक को मतदान हुआ था परदेश के तकरीबन एक करोड़ पैंटिस लाग सेदा मतदाता होने अपने मतदिकार का उपयोग किया था करके नब्धे आने वाले कि विधान सवाय नब्धे और ऐसे में उसको ले करके आपसे कुछी देर में मत करना शुरू होईगी आठ बजे से सब्सक्राइब बैलेट पेपर गिने जाएंगे बैलेट पेपर जिसमें हमारे सैनिक हैं जो की सैनिक आकर बात करें जो सेना में हैं वो लोग बैलेट पेपर के जरिये वोट करते हैं पुलीस कर्मी होगे सरकारी करम चारी होगे जिनकी एक जिले से अन्य जिले में डूटी है वो लोग बैलेट पेपर का इस्तमाल करते हैं कुछ दिव्यांग लोग हैं बजुर्ग लोग हैं जो कहीं जा नहीं सकते थे उनक हम की गड़ना स्टार्ट होएगी यानि ही वी हम को गिनना स्चुरुआत की जाएगी और हम पूरे प्रदेश भर की अगर बात करें तो 93 जो है जो अगर बात करें तो काउंटिंग सेंटर जो है वो बनाए गए हैं यूँ तो 90 विधान सबाएं हैं लेकिन 87 विधान सबाओं क एक एक काउंटर है लेकिन तीन विधान सबाओं ऐसी भी है गुरुगराम पटोदी और हम बाश्यापूर की बात करें जिनके दो-दो काउंटिंग सेंटर हो जाते हैं तो ऐसे में कुल 93 काउंटिंग सेंटर जो हो बनाए गए हैं जहां से जहां मतगरना शुरू होईगी अब से कुछ दिर के बाद आठ बज़े से मतगरना शुरू होगे नतीजे जो हैं वो सामने आने लग जाएंगे और आज का दिन एहम भी है क्योंकि एहम इसलिए है कि अपसे पहले चाहे भाजपा हो, कॉंग्रेस हो, जेजेपी हो, इनैलो हो, एस्पी हो, बीएस्पी हो, सबी ने अपने अपने दावे और वादे किये थे, जहां हम अगर बात करें कॉंग्रेस की तो साथ गरंटियां लेकर का आई थी, बीजेपी की बात करें तो बीस संकल्प लेकर का आई थी और इन तमाम दावों और वादों के बीच गए अपनी बात रखी लेकिन लोगों क को जनता को पर्देश के तमाम मद्दाताओं को किस पर विश्वास है वो तकदीर आज पश्ट होईगी आगर बात करें वो आज तस्वीर सामने होईगी कि किस पर विश्वास है कि कौन आज अगर बात करें हरियना की विदान सभा में अब पहुचेगा इस बार दो हजार चो पर लोगों के सामने होंगी और इंडिया न्यूज हर्याणा पर सबसे पहले सटीक जानकारी हर जानकारी क्योंकि हमारी तमाम जो टीमें हैं तमाम हमारे सयोगी हैं वो हर्याणा के सभी मतगणा केंदरों पर सभी 93 मतगणा केंदरों पर मौझूद हैं और सबसे पहले सटीक जानकारी के साथ हर जानकारी जो है लोगों तक पोचाई जाएगी बिल्कुल और दीपक यहाँ पर आप चलिए वी आईपी सीटों की बात कर लें क्योंकि अभी यहाँ पर काउंटिंग में समय है और ऐसे में सीटों का आकड़ा कर लेना भी बहुत ज्यादा जरूरी है यहाँ पर वी आईपी सीट में लाडवा सीट सबसे ज़्यादा कॉंग्रेस की जीत यहां से हुई थी क्योंकि वोट पर्सेंटेज कम होके 83 से सीधे 75 पे आ गया था इसके बाद इस बार भी पर्सेंटेज कुछ कभी देखने को मिल रहे हैं तो क्या माना जा सकता है फैसला नायब सैनी के हक में हो सकता है क्या इस बार देखिए लाडवा की बात करें तो कारेवाहक मुखे मंतरी नायब सिंग महां से चुनाव लड़ रहे हैं और उन्होंने चुनाव लड़ा है लोगोंने वोट वोटिंग भी करिए आप कितना पक्ष में गए हैं तेजें तस्वीर सामने होगी लेकि जहां तक रिपोर्ट बत मशीन में कैद है प्रदेश के मतदाताओने लाडवा के मतदाताओने उसमें तैय कर दी है लेकिन जो रिपोर्ट बता रही है कि वो पॉजिटिव रह सकती है नायब सिंग सेनी के लिए क्योंकि भारतिय जंता पार्टी ने उन्हें अपना मुखे मंतरी का चेहरा जो है वो उनके चेहरे पर चुनाव उनको यहां पर लड़ा गया है हला कि चोवन दिन का समय मिला नायब सिंग सेनी को अब कारेवाक मुखे मंतरी हैं लेकिन अगर यहां बात करें कोई भी विधान साबाओगी वहां पर एक विधायक के साथ साथ जब उनको लगता है कि अगर सरकार आई तो वो मुखे मंतरी मिलेगा उनको विधायक के साथ साथ तो यह कहिना कि लोग इस बात को लेकर के जरूर मुड सकते हैं हला कि तस्वीर थोड़ी दिर के बाद सामने होगी क्या कॉंग्रेस के उमिद्वार को मुखा मिलता है या बीजे पी से नायब सिंग को यह कापला और उनके लिए भी अपनी विधान सावा में पॉजिटिव नदर आ रहा है क्योंकि उनकी तो जब उन्होंने अपलाई करा साथ जब दावेदार की बात करें धाई अजार से दावेदार से तो उनकी विधान सावा से किसी और ने कॉंग्रस से अपलाई नहीं किया हाला कि सामने बीजेपी के कैंडिट अब उनके सामने चुनाव लट रहे हैंने कैंडिडेट भी है लेकिन पॉजिटिव वुपेंदर सिंग उड़ा के लिए नजर आ रहा है फिलाल तस्वीर जो है वो आठ बजे के बात से पस्ट होईगी इसी तरीके सा उचाना से बात कर तो जो जिस तरीके की जानकारी हमारे सामने आई है फुक्तर अभी तक पॉजिटिव उनके लिए बहतर नजर नहीं आ रहा है लेकिन फिलाल मतदाता होने क्योंकि एवियम में कहत किया और ये एवियम आठ बजे के बाद अपना जवाब देगी परदेश के लोगों की जो बात है जो उनका उनकी जो सोचती वो सामने रखेगी एवियम पी जरी जब मदगणना शुरू होएगी इसी तरीकी से कई चाहरे यहां पर हैं चाहे हम अभे सिंग चोटाला की बात करते हैं आईलनाबास से अभे सिंग चोटाला जो हैं इंडियन नेशनल लोगदल की नेत उनके नाम पर चुनाब लड़ते ہیں रंजी सिंग चोटाला जो कि अगर बात करें वो भी उनके नाम पर चुनाब लड़ते हैं टमाम पूरा परिवाल लेकिन आज इंडियन नेशनल लोगदल की बात करें तो अभे सिंग सो चोटाला के सामने बड़ी चुनोती है वो अगर बात की जाए तो वो भी क्योंकि यह चुनाव लड़ रहे हैं लेकिन निहापर फिलहाल तस्वीर आठ बजे के साथ सामने आएगी तो लगातार कई बड़े चाहरे कई बड़े लोग जिनको लेकर के लोगों की तमाम लोगों की नज़र रहेगी और भी कई बड़े ऐस सेंटर के बाहर पैरा मिलिटरी के जबान तेहनात कर दिये गए हैं सौ मीटर के दायरे में धारा एक सो चवालिस लागू कर दिया गया है तो वहीं काउंटिंग को लेकर के सुरक्षा के कड़े इंतिजामात किये गए हैं तो ये बड़ी जानकारी जहां काउंटिंग को लेकर के सुरक्षा व्यवस्था चाक चोवंद है मतगर्ना पर सबकी निगाहें टिकी हुई है क्योंकि आज 90 व्यवदान सबाग रुजान जो हैं वो सामने आने वाले हैं और इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं और जलिए फरिदबाद से सही होगी देवेंदर कौशिक हमारे साथ लगातार बने हुए हैं देवेंदर फरिदबाद से क्या कुछ अपडेट बड़ी सामने आ रहे हैं मतगर्ना को लेकर बिल्कुल देखिए आज हर्याना के लिए राजनेतिक तोर पर बड़ा दिन है और एहम दिन है चूंकि आज काउंटिंग हो रही है जो पांच तारिक को मतनान हुआ उसके आज मतगर्ना होनी है इसको लेकर फरिदाबाद में भी तैयारी प्रसासनिक तोर पर चुनावायो इसलिए खास है क्योंकि यहां से तीसरी बार मुगुलचन सर्मा भारतिय जनता पारटी से चुनाव लड़ रहे हैं 2019 से 2024 तक वो कैबिनेक मंत्री रहे उनके सामने निर्दलिय तोर पर सादा राठा और जो दो बार की विधायक कॉंग्रिस से और पूर मुख्य संसदिय सच नहीं दिया गया था तो वो वैदान में दलिये उतर गई थी और ऐसे में कॉंग्रिस की तरफ से पराग सर्मा और अन्य निर्दलियों की आज किसमत का पिटारा खुलने जा रहा है और फिलाल हम वहीं हैं जो काउंटिंग सेंटर बल्लोगर में बनाया गया है मैं आपको त प्रमचारी है जो काउंटिंग का इस्टाफ है वो बैठेगा इसके साथ साथ में जो काउंटिंग एजेंट है यानि कि प्रित्यासियों की तरफ से जो नियुक्त किये गए हैं उनके लिए भी वाकायदा बैठने की विवस्ता की गई है लेकिन अंदर कॉपी पैन ही ले ज पुरी तरह से मुस्ताइब दिखाई दे रही है चुकि वक्त 6 बजे का है 8 बजे सुरुवात काउंटिंग की होगी और सबसे पहले जो पोस्टल बैलक पेपर है उनकी काउंटिंग होगी उसके बाद में राउंड वाइज कि वल्लोगर में 19 राउंड होने है 19 राउंड के विदान सवाओं के लिए महतपूर्ड दिन है और हरियाना के लिए महतपूर्ड ही है और फृरिदावाद के अगर तमाम तस्वीरों के बात करें पूरे छे विदान सवाओं की तो बल्लोगड कज़े से हम जिक्र कर रहे हैं। पार्टी के उनको टिकट दी गई तो उनके सामने ललित नागर जो निर्दलिय तोर पर क्योंकि कांग्रिस से वो टिकट मांग रहे थे लेकिन कांग्रिस से उनको टिकट नहीं मिली तो ऐसे में वो निर्दलिय तोर पर मैदान में हैं और टककर भी ललित नागर और राजिस नागर के बीच में बताई जा रही है बड़कल विधान सवा में भी कॉंग्रिस की तरफ से जहां विजय पिरताफ है तो वहीं भारतिय जनता पार्टी की तरफ से धने सदलक का चुनावी मैदान में थे और आए उनके बीच में भी कड़ी टक्कर है और परणाम किस तरह के हो होंगे वह सामने नतीजे सामने होंगे रिनाईटी विधानसवा में भी जो विधायक हैं Mوجودर विधायक निवर्तमान, कॉंग्रेस के नीरत सरमा, उनके सामने वारतिय जनतापार्टी की तरफ से 37 भागना भी मैदान में उतारा गया लेकिन वहां निर्दलिय तोर पर नगे यानि कहसकते हैं कि पर्फेर्प इस तरह का सम्हिकरान, अब बताते नजर आए, इस बीच एक बार फिर से हम अतगरन की सुरक्षा वभस्था ऊपर आकूनिया ज़ानकारी ज़रूर दिया है, कि हाँ पर किस तरीके से रूर रेगुलेशन फॉलो किया जाएगा। फरिदवाद के उन पर की गई है दो सो मीटर के दायरे में किसी भी तरह का वेहिकल आने की पूरी तरह से मना ही है अगर किसी को भी आना है चाहे काउंटिंग से जुड़ा हुआ व्यक्ति हो चाहे वहां से निकलने वाला वो केबल पैदल ही वहां से जा सकता है और ऐसे मैं द बिखा करी अंदर एंट्री कर सकता है लेकिन उससे पहले कुछ कैई राउंट की त्री लेयर सुरक्षा पहले ही की गई थी तो इसी को आप मद्दे नज़र चुकि गेट काफी दूर है और गेट पर ही पूरी तरह से उनके नाम नंबर नोट किये जा रहे हैं जो अंदर कंपनियां उनकी तैनाथ की गई थी तो वो भी यहां तैनाथ की गई है और यह आप देखेंगे तो सुरक्षा कर्मी जतने भी हैं बैठे हुए दिखाई देंगे बात भी करने की कोशस करेंगे बिनो जी क्या यहां से कौन जा सकता है बाइस इसके बारे में हम कोई कमेंट की कारण उनका होगा बग की बाकाईद में गेट से भी उनको चेक आउट करके ही इंट्री होगी यहां तक बिल्कुल आप देखेंगे समझ सकते हैं साफ तोर से कि जो अगर अंदर आना चाहेगा कैंडिडेट की भी बाकाईदा पहले गेट पे एंट्री होगी गेट हम बात कर रहे थे लगतार यहां अगर वोटों की काउंटिंग की बात हो रही है तो पांच ऑक्टूबर को जो मतदान हुए हैं उसमें जो मत प्रतिशत रहा है वो फरिदबाद में काफी ज्यादा कम देखा गया है 56 प्रतिशत के आसपास वोट पड़े हैं तो ऐसे में क् हैं मतदान काफी प्रतिशत उसका बढ़ा हुआ होता है लेकिं फरिदबाद में के ट्रेंड इस तरह का रहा के लोग सवां में भी तमाम चुनावायों की कोसिसों के बाद बहुत जयादा मत्रतिशत नहीं बढ़ा और इसी तरह का चौनावाम सवामें के चुनावों मैं ब प्रवाव की बात करें तो जिस तरह कहा जाता है कि अगर जादा मत्लान होता है तो उस अपर वर्वार्टन के लिए होता है लेकिन साउ थरियाना के अगर देखें तो हम भातिये जंतापार्टी जिस तरह से 2019 में यहां से काफी संख्या में विरायक चुन कर गए थे तो ऐसे में समझा जा सकता है कि हो सकता है कि भारतिय जनता पार्टी को दच्छर अर्याना में लाम मिलता हुआ दिखाई दे फरिदाबाद के भी अगर लोकसवा की बात करें तो 2019 में 7 विधान सवाओं पर भारतिय जनता पार्टी की तरफ से जीत दर्ज की गई थी जबकि कॉंग्रि तो इसमें किस तरह के समीकरण होते हैं चुकि अब से कुछी देर में गिंती सुरू हो जाएगी और करीब दस बजे के करीब करीब रुजहान से भी पता चलना सुरू हो जाएगा कि आखिर भातिये जनता पार्टी क्या अपने 2019 के इतिहास को दोहरा पाती है या जिस तरह से दावे कॉंग्रिस की तरफ से किये जा रहे हैं कि पूर बहुमत की सरकार कॉंग्रिस बनाने जा रही है तो इसमें फरिदावाद और पलवल किस तरह से उसका बत्दाताओं का कॉंग्रिस के पिल्पी रुजहान दिखाई दिखाई दिया है तो यह आने वाले कुछ ही बिल्कुल सबकी निगाएं इसी पर देवेंदर ठीकी हुई है सुरक्षा ववस्था हो या फिर यहां पर मतों की गिर्णती की तैयारी हो पूरी ववस्थाइं देखने को मिल रही हैं सिसी टीवी की निगरानी भी है और ठीक पाच ऑक्टूबर को ही भी ऐसे ही तस्वीरे न असर आई थी फरिदाबाद में भी एक विवाद सामने आय था देवेंदर क्योंकि अगर हरियाना में पाच ऑक्टूबर की बात कर ली जाए यहां पर कुछ विवाद जो है अलग-अलग जगहों से अलग-अलग बूतों सामने आय थे ठीक है सही एक विवाद पर भी जानकारी दे में सुरक्षा विवस्ता को लेकर इसी बात को लेकर इस बार कड़ी विवस्ता की गई है चूंकि मतदान का दिन था और ऐसे में भार्तिय जन्ता पारटी के नेताओं की तरफ से उसकी निंदा भी की गई थी और पुलिस पर भी दवाब इस बात को लेकर था कि आखिर जो पीछ पर गोली मारी गई थी तो वो आरोपी कौन है अभी तक आरोपियों की पहचान नहीं हो पाई है लेकिन पुलिस जरूर जाच कर रही है लेकिन इसको देखते हुए इस बात चूंकि मतगरना पर पूरी चौक सी बलती जा रही है और कारे करताओं को या भार्तिय जन् कि या तमाम अन्य नेताओं को काउंटिंग सेंटर से दूर रहने के लिए कहा गया है जगे जगे तैनाती चप्पे चप्पे पर की गई है दो सो मीटर के डाइरे में किसी को भी अंदर आने की अनुमत ही नहीं होगी और जिस तरह से प्रत्यासियों के साथ में समर्थाक न पत्गरना भी हो तो तमाम जितने भी प्रत्यासि हैं उन से पहले ही कहा गया है कि वो अपने सम्वल्थाकों को काउंटिंग सेंटर के आसपास ना आने दे तो ये तमाम तरह के कोशिस हैं पुलिस की तरफ से भी है चुनावायों की तरफ से भी अपील की गई है जी बिल्कुल आरे देवेंद्रिया पोल्स आफ पोल पर भी ध्यान दिया जाए जिस बरकार से कॉंग्रेस को बहुमत मिलने की बात सामने आ रही है अब इसको लेकर के प्रतिकरियाओं का दौर भी देखने को मिला है तो किस तरह का समीकरण हाप बता सकते हैं फरिदाबाद से अगर फरिदाबाद के समीकरण की बात करें तो फरिदाबाद की छे विधान सभाओं में जो जिस तरह से टिकट वितरण हुआ टिकट वितरण को लेकर भी नराजगी कही जगे देखने को मिली चाहे भातिय जुनता पाइटी की बात हो चाहे कॉंग्रिस की तरफ से और इसी के चलते यहां निर्दलीय प्रिक्तियासी भी मैदान में उत्रे तिगाम विधान सभा की अगर हम बात कर लेते हैं तो ललित नागर जुकि 2004 में यहां से विधायक बनकर कॉंग्रिस की तरफ से और 19 में वो तैयारी जिस तरह उनकी की गई तो ऐसे में उमीद उन्हें पूरी थी कि उनको कॉंग्रिस की तरफ से टिकट दिया जाएगा लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला ऐसे में वहां से उन्हें निर्दलीय प्रिक्तियासी के तोर पर मैदान में उतरना पड़ा है वह से में देखना होगा कि कौन वहां से जीत दर्ज कराता है हाला कि जो दावा है को कॉंग्रिस की तरफ से भी है भारतिय जंता पार्टी की तरफ से भी है कि वह यहां सत्ता बिल्कुल दिवेंद्र आपके पास आएंगे इस वीच महत गरना से जुड़ी है बड़ी खबर साम के नतीजों आज आने है इस वक्त के बड़ी कबार आज नतीजों का ये दिन है देड़ घंटे बार शुरू हो जाएगी वोचो की गिंती काउंटिंग सेंटर के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए अर्जैनिक बलों की तैरादिक की गई है हमारे सायोगी के द्वारा तस्वीरे भी लगतार दिखाई जा रही है जा सुरक्षा को लेकर के नवस्थाए चाक चौवन्द है और चल यहां रुक्ते एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए लेकिन आपका ही मत जाएगा बने रही है इंडिया न्यूज हरियाना के साथ पलपल की अपडेट के लिए जाएगा अपनी पता का चाहे Joint pain के लिए Dr. Ortho Oil के amazing results सबको पता है पर किया आपको पता है कि पुराने और जादा बिगड़े दर्द के लिए Dr. Ortho Oil के साथ साथ है Dr. Ortho Capsules को भी regular यूज़ करना चाहिए ये कोई temporary pain killer नहीं Ayurvedic औशदी है मेरी जैसे मेरी अपनी पता का पता का चाहिए Sir, आप बहुत लगी है कि आपके बेटे ने health insurance और बाकी सारी फर्मालिटी स टाइम से पूरी कर दिया मेरा बेटा तो फिर आप Policy Bazaar एक करोड का health insurance सिफ तीन सोनबबे रोपे महीने से शुरू मेरी जैसे मेरी अपनी पता का पता का चाहिए Dr. Ortho Oil के regular massage से joint healthy रहते और अगर problem बहुत पुरानी है तो Dr. Ortho Capsules साथ लेना न बूले अब दर्द भी घुटने टेकेगा वो Mr. Vikas की फाई आप Policy Bazaar Ma'am आपका health insurance claim अप्रूव हो गया अब आप सर को घर ले जा सकते क्लेम के टाइम पे हमेशा आपकी हल्प को तयार Policy Bazaar एक करोड का health insurance सिफ्टीन सो नपए रुपे महीने से शुरूर मेरी जैसे मेरी अपनी पता का पता का चाहिए घजब का स्वार गुटना, कंधा या कबर चाहिए जैसा होतर Dr. Ortho आपको देता है तर्थ से पूरी आजादी ये कोई टेमश्री पें किलर नहीं आयूर्वेदी कौशनी है अरे, रिशी, अज स्कूल नहीं गए थीन महीने से फीज नहीं भर पाई तो निकाल दिया, स्कूल ने कहीं आपके बाद आपके बच्चों के सबने ना टूथ जाए आज ही लीजिए पॉलिसी वजाल पे दो करोड का टर्म लाइफ इंचॉरंस सिर्फ 690 रुपए महीने से शुरू जॉइंट पें के लिए Dr. Ortho आइल के अमेजिंग रिजर्ट सब को पता है पर क्या आपको पता है कि पुराने और जाधा बिगड़े दर्द के लिए Dr. Ortho आइल के साथ साथ Dr. Ortho कैपसूल्स को भी रेगिलर यूज़ करना चाहिए ये कोई temporary pain killer नहीं आयूर्वेदिक और शदी है सर आप बहुत लग्की है कि आपके बेटे ने health insurance और बाकी सारी formalities टाइम से पूरी कर दिये मेरा बेटा और ब्रेक की बाद एक पर फिर से स्वागत है आप सभी का ज़वा हर्याना में मत करना का दुनाज और इसकी बीच ये पड़ी कबर सामने आ रही है तो इस वक्त की ये पड़ी कबर विदान सभा चुनाब के बाद अब रजल्च की घड़ी है हर्याना विदान सभा चुनाब के नतीजे आज आने हैं जहां आपको बता दे डेट घंटे बाद शुरू होगी वोटो की गिंती इस वक्त की ये बड़ी कबर आपको बता दे काउंटिंग सेंटर के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी कर लिए गए है और दस्टैनिक बलो की पूरी तैनाती कर ली गई है इस वक्त की एहम जानकारी आपको दे दे हर्याना विधान सवाचुनाव के नतीजे आज आने है और चलिए तमाम जानकारी अपडेट के साथ यहाँ हमारी सयोगी कनिका कटियार हमारे साथ बनी हुई है कनिका यहाँ आज मतगर्ना का दिन है काफी महत्पूर निया दिन है और आप आज इस वक्त कहां पर मौजूद है पहले ये जानकारी दें और साथी साथ किस तरह का समीकरन बैठता नजर आएगा ये भी बताएं बुपेइन सिंग हुड़ा जो कि कौंगेस पार्टी के वरिष्ट नेता है और पूर मुखे मंतरी रह चुके हैं कई न कई मैं उनके घर के भार खड़ी और मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूंगी सुबा सुबा की तस्वीरे हैं किस तरहां से देखिए यहां पर हलचल का माहोल है लगातार और तमाम जो लोग है वो आते जाते नदर आ रहे हैं वो अपने आप में इंट्रेस्टिंग सीट है और उसके इलावा अगर बात करें तो कही न कहीं सबकी निगाएं इस सीट में चीकी हुई है कि गरी सापला किलोई जो की बुपेन सिंग होड़ा की कॉंसिटिउनसी है वहाँ पर क्या कुछ परिनाम सामने आएंगे और आज जब्बे विधान सीटों की जो परिनाम है वो जनता के सामने आएंगे जिस रहा से एक्जिट पोल में कॉंग्रिस को एक अच्छा नंबर मिला है और कॉंग्रिस पार्टी आगे जाती में दर आई है उसके बाद आज वो दिन है जब नतीजों का दिन है और जो फै सकते की सरहा से तमाम जो लोग है वो यहां पे मौझूद है और कही न कही आज का वो दिन है जब यह तैह होगा कि किसकी किसमत चमकने वाली है बिल्कुल और कानिका आप यहां पर मौझूद है और आपके पीछे की जो चहल कदमी है वो भी देखी जा सकती है कुस देर में जरूर यहां से और भी बहतरीन तस्वीरे नजर आएगी जहां पोल्स आफ पोल में जो रजल्ट सामने आया है उसके बाद काउग्रस काफी ज्यादा कुछ है क्यानिका एक बार एक छोटा सा समिकरन पर ध्यान दे दे क्योंकि जिस तरीके से वोटिंग होई है इस बार जर बिल्कुल 2014 की बात करें 2019 की बात करें जो वोटिंग पर reflection है वो कहीं न कहीं काम था लेकिन इस बार लगबख 68 एट पर सेंट जो है वोटिंग पर सेंट रहा और हमें देखा कि इस चुनाव में कई मुद्दे थे तमाम पार्टियों के अपने अपने बादों के साथ चुना सुईकार किया है और किसके साथ जाने का फैसला जो है आगे आने वाले पान सालों में किया है और स्पेशले के बात करें चौधरी भुपेज़ती सिंग hp submitted की बड़ी जो चुनौती है वो पार्टी के सामने है हाला कि रिजल्ट के जब रुधान आना शुरू होंगे उसके बाद ही सब कुछ तैह हो पाएगा कि किस तरफ जो है माहूल जा रहा है क्या नतीजे है क्या कुछ है लेकिन कॉंग्रिस पार्टी की बात करें तो जो सीटे लेके आएंगे हाला कि जब रिजल्ट आएगा तो अपने आप में जो तस्वीरे हैं वो साफ हो जाएंगी लेकिन चौधरी भुपेइन सिंग उड़ा की बात करें तो पार्टी के वरिश नेता है और कहीं न कहीं एक बैजपूर भूमिका जो है वो पूरे चुनाब सीटे यहां पार भुपेइन सिंग उड़ा के घर के बाहर मौजूद हैं तस्वीरे आपके पास सबसे पहले और सबसे बैतरीन जरूर आती नजर आएंगे और तस्वीरों पर भी बात करेंगे लेकिन एक पर जिकर यहां पर भाजपा उमीदवार की भी कर लें जिस तरह से मंजू उड़ा की बात की जाए तो वो भी एमाना जा रहा था कि वो भी एक कड़ी टकर दे सकती है मंजू उड़ा लेकिन निहापर हमेशा से जब भुपेंदर उड़ा की जीत होती आई है मंजू उड़ा के लिए यह बहुत बड़ी चुनौती है क्या लग रहा है कितना म विधायक चुनते आए हैं और यहां के जो लोग हैं यहां के जो समिक्रण हैं वो अपने आप में डिफरेंट समिक्रण देखने को मिलते हैं और कोई दो राए नहीं है कि बुपेण सिंग गुड़ा की जब जीत होती है चाहे वो इस दर साल जब सरकार ही उस तरमे की बात करे उससे पहले की 2014 की 2019 की बात करें तो कहीं न कहीं जो परिराम आते हैं वो ही दिखाते हैं कि यह कॉंग्रेस का गड़ है और खासतर पे इस सीट पे कॉंग्रेस जो है सबसे जादा मजबूती के साथ पिछले कई सालों से चुनाव लड़ती आई है बुपेण सिंग गुड़ अपने आप में एक बड़ा चहरा है और उनकी सीट भी सी लिए अपने आप में हॉट सीट होजाती है क्योंकि कॉंग्रेस यहाँ पे लगातार पिछले कई सालों से जीती आई है और ये सीट भी दिल्चस्प है देखना ये दिल्चस्प होगा कि यहाँ पे क्या कुछ मार् का उसके इलावा कि सरहा से दिजी जो है वो सामने आते हैं बिल्कुल और हुट्डा देखे बार बार ये बोलते भी नजर आए हैं शुरू से ही कि पूर्ण बहुमत के साथ कॉंग्रेस के वापस ही होगी लोग सभा के जो रजल चामने देखे उसके बार कॉंग्रेस जो है और इसमें भुपेंद्र हुट्डा का जो सयोग रहा है जो उनका जिस तरह की परस्नालिटी रही है उसे हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं देखें बिल्कुल साफ तोर पे वुपेंद्र सिंग घुड़ा की जो अपने आप में एक खासियत है और एक जो परस्नालिटी है वो सबको पता है और कहीं न कहीं कॉंग्रेस क्या बलकि पूरे हर्यारा को पता है कि वो जो है किस तरह की राजनीती करते हैं और उसके लावा अगर वुपें से घुटा की बात करें तो देखें इस चुनाव में उनसे काई बार पूछा गया कि मुखे मंतरी आप बनने वाले हैं क्या आप जो है चहरा होंगे यहां पर मुखे मंतरी के रूप में तो उन्होंने हमेशा इस बात का दावा किया और बलकी नतीजों से एक दिन पहले तक वो यह बोलते आए हैं कि ना वो टायर है ना वो रिटायर है तो कही न कहीं वो एक बड़ा स्टेट्मेंट जो है वो उनकी ओर से आता है और कॉंग्रिस पार्टी की बात करें तो बिलकुल तमाम मुद्दे चाहे वो कॉंग्रिस की साथ गरंटी हो चाहे कॉंग्रिस की वादे हो उसके लावा बिजेपी की एंटी इंकम्मिंसी का मामला हो लेकिन उससे भी जादा महतुपूर यह था कि जिस तरह से कुमारी सेलजा और वुपेर सिंग हुड़ा के बीच का जो अंतर कले था जो कही न कही जग जाहिर हो रहा था और बीजेपी उसका फाइदा उठाने की कोशिश कर रही थी कॉंग्रिस ते उसको भी बहुत अच्छे से मैनेज करने की कोशिश की आपको यादोगा लास्ट मुमेंट पे राहूल गांदी का हर्याना में परिचार करना हुड़ा और सैलजा का एक साथ मंच पे होना और एक तस्वीर दिखाना की सब कुछ ठीक है तो कही न कही कॉंग्रिस के लिए बहुत चैलेंजिस इस उनाव में आये हैं लेकिन कॉंग्रिस पार्टी ने इन समाम चैलेंजिस को जो है अराम से पूरा किया राहूल गांधी ने एकता की तस्वीर जो है वो बार-बार अगला-गला मंच से देने की कोशिश की यात्रा के दुरान भी राहूल गांधी यही बोलते रहे कि ये सरकार बनेगी तो कॉंग्रिस की सरकार बनेगी सबी की सरकार बनेगी तो बिल्कुल चैलेंज बहुत थे कॉंगेस पार्टी के सामने लेकिन बीजेपी की 10 साल की एंटी इंकम्मेंसी जो है कॉंग्रिस के लिए बड़ा मुद्दा था इसके इलावा तमाम मुद्दे चाहिए वो विकास का मुद्दा हो महंगाई का मुद्दा हो बिरुजगारी का मुद्दा हो किसान का मुद्दा हो ये तमाम मुद्धे कॉंग्रेस पार्टी ने अराम से उठाए और पूरा इस्थानिये मुद्धों पे चुनाफ जो है वो देखने को मिला तो कॉंग्रेस की ओसे तमाम तरहा की जो रणीती है वो प्लान की गई थी और कहीं न कहीं उस रणीती में कॉंग्रेस सक्सेस्फुल होती हुई निदर भी आई है जिस रहा की जो एक्जिक पोल के दुझान है उनके सामने आने के बाद ये महसूस किया गया है लेकिन अब आज रिजल्ट का दिन है इंतजार आपको और हमें और दस्को को करना होगा कि क्या कुछ नतीजे जो है वो सामने आते हैं कॉंग्रेस जिस नंबर को क्लेम कर रही है क्या उस नंबर को टच कर पाती है या मामला फज़ आता है बिल्कुल और हर्याना का ट्रेड भी अगर देखा जो है जिस तरीके से खनीका हमेशा से स्ट्रेंड रहा है दोजार पार्च की बात कर ली जाए उसके बात बात 2014 की कर ली जाए तो 76% से ज्यादा वोच परते हैं और बीजेपी जो हैं कॉंग्रेस को अटा करके बीजेपी बहुमत के साथ सीट हासिल करती है और जीत दर्ज करती है 2019 में यह आकड़ा जो परसेंटेज का रहा है वो थोड़ा सा कम रहा है और यहाँ पर गटवंधन के साथ भाजपा सरकार बनाती नजर आई यह ट्रेंड हमने देखा है हर्याना में पिछले चार चुनावों को लेकर के अब क्या लग रहा है इस बार 2024 में कॉंग्रेस पूंड बहुमत के साथ अकेली सत्ता में आ सकती है या कॉंग्रेस को किसी के सहारे की ज़रुत पढ़ सकती है या फिर भाजपा किसी का सहारा ले के लिए क्या-क्या फॉर्मल जो है अलग-अलग पार्टियों ने अपनाए है वो बड़े दिल्चस्प है और यही दिल्चस्पी जो है इस बार के चुनाव में भी लोगों को देखनी को मिल रही है सबसे बड़ी बात यह है कि कॉंग्रेस बीजेपी के अलावा जो बाकी कबर सामने आ रही है मतगरना से जोड़ी हुए इस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको दे दे जहां हर्यारा के लिए महतोंड है आज का दिन वो जो की होनी है काउंटिंग और इसी से जोड़ी हुई ये बड़ी कबर रजल्ट ब्रेकिंग हर्याना विदानसवा नतीजे आने हैं कुरुक्षेत्र के भ्रह्म सरोवर पहुचे हैं नायप सैनी यहम जानकारी कुरुक्षेत्र के भ्रह्म सरोवर पहुचे नायप सैनी श्री दक्षिन वो की अनुमान वंदिल में पूजा करने के लिए नायप सैनी पहुचे हुए हैं तो कुरुक्षेत्र क ब्रहम सरोबर पहुच गए हैं नायब सैनी तो यह बड़ी जानकारी क्योंकि आज है यहाँ पर रजल्ट की गड़ी यानि की वो नतीजे जिसके लिए इंतजार और यह सीधी तस्मीर है आपकी टीवी स्क्रीन पार जहां नायब सैनी देखिए दक्षिन मुखी हनुआर सुबह सुबह ही देखिए हाँ पर मंदिर में मतर टेकने के लिए पहुच चुके हैं पूजा करते नजर आ रहे हैं और जरूर ही जरूर अपनी और भाजपा की जीत की कामना करते नजर आ रहे हैं तो वहीं यह सीधी तस्वीर है आपकी टीवी स्क्रीन पार जहां नायब स आप सेनी यहां पार माता टेकते हुए और अपने जीत की कामना करते हुए भाजपा की जीत की कामना करते जरूर नसर आ रहे होंगे तो आज का दिन क्योंकि कई माइनों में वहत पून है आज फैसले की यह गड़ी है यही रात अंतिम यही रात भारी वाला है आज ही का दिन और इसी को ले करके यह तस्वीरे भी अब धीरे-धीरे सामने आ रहे हैं सबसे बड़ी बात देखिए अब बस कुछी शन बचा हुआ है यानि करीब एक घंटे का ये वक्त माना जा सकता है जब मतों की गिंती शुरू होगी बैलेट पेपर्स की काउंटिंग पहले होगी और उसके बाद EVM को ले जाएंगे और साड़े आठ बजे जब EVM खुलते ही काउंटिंग शुरू हो जाएगी धीरे-धीरे मान सकते हैं कि दस बजे के बाद से कुछ-कुछ रुजान सामने आने शुरू हो सकते हैं बारा से एक बचे के बाद रुजान देखने को मिल सकते तो रुजानों का आज देन और आज ही के दिन के इलगे ये पूरी तैयारिया भी नजर आ रही है जहां आयोक के द्वारा तैयारी सुरक्षा विवस्था की तो यहां पार हर एक प्रत्याश्री इस वक्त अपने जीत की काम ना करते हैं नजर आ रहे हैं क्योंकि जो दावे ज जनता के आगे वो कर दिये वोटरों ने अपना काम पांच अक्टूबर को कर दिया और आज है वो दिन जो वोटरों ने किस तरीके से अपना मत सुनाया है अपना फैसला सुनाया है तो उस फैसले की गड़ी आज है और उसके लिए पूरी तैयारी यहां पर राजनितिक दल के द्वारा भी नज़र आ रहे हैं धीरे धीरे चहल कदमिया भी शुरू हो जाएंगी जहां सबसे पहली तस्वीर भी सामने आ चुकी है और साहियोगी साहिल रुखाया पंच्छकुला से हमारे साथ बने हुए हैं उनका कर लेते हैं रुख साहिल क्या कुछ तस्वीरे पंच्छकुला से सामने आ रही बिल्कुल सीमा पंदरवी विदानसभा चुनाव के परणाम जो है आज आने वाले हैं सुबह आठ बजे मदगन्ना जो है वो शुरू होगी नो बजे पहला रुजहान जो है वो देखने को मिलेगा और आज दुपहर बारा बजे ही स्तितिस पर फ्टो जाएगी कि हारियान का विदानसभा जो है उसकी जो है मतगन्ना जो होनी है और आप तस्वीरें आप देख सकते हैं कि इस वक्त यहां नाका बंदी कर दी गई है पुलिस डपलोइमेंट कर दी गई है ताकि कोई भी अन्होनी या किसी प्रकार की कोई शरार्ती तत्व यहां क्या हंगावा ना क करें क्योंकि अभी आठ बजे जो है मतगन्ना शूरू होनी है और उसके बाद पहला नो बजे पहला रुजहान जो है वो देखने को मिलेगा बारा बजे स्तिती जो है वो कई ना कई कलियर हो जाएगी तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सुरक्षा व्यवस्ता जो है वो चाक चोबंद जो है वो कर दी गई है तमाम पुलिस करमियों की डप्लोइमेंट जो है यहां कर दी गई है ताकि किसी प्रकार का हंगामा यहां देखने को ना मिले के दूरी पर हम है और आदे किलोमेटर की दूरी से पहले आप यह जो तस्वीरें यह देख सकती हैं किस तरीके से यहां पर बैलिकेटिंग करकर तमाम तरह के परभन जो है पुलिस परशासन त्वारा कर दिये गए है और अभी यहां से अगर आपको जाना है counting station पर तो उसके लिए आधे किलोमेटर का सफर जो है वो तैक करना होगा इससे पहले गाडियों को यहाँ पर रोका जा रहा है और इन गाडियों को यहाँ पर खेतों में ही side में पार्क करवाया जा रहा है खासी भीड यहाँ पर सुबह से ही देखी जा रही है लोगों का सलसल आने का जो है वो लगातार जा रही है तमाव अधिकारी यहाँ पर कहुंच रहे हैं इसके लावा अगर बात की जाए तो तमाम परतियाशियों के जो समर्थक हैं उनके आने का सलसला जोरों पर है तमाम परतियाशियों के समर्थक तमाम परतियाशियों के समर्थक जो हैं व पर पीछे भी बेरिकेटिंग जो है इस पूरे रस्ते पर की गई है और यह गाडिया देखिए दोनों तरफ जो सड़क है उसके दोनों तरफ गाडियों की लंबी कतारे भी हैं और साथिसाथ इन गाडियों को खेतों में पार्क करवाया जा रहा है पुलिस परश्यासन पुर पर मतगनना होनी है उस लोकेशन पर लोग यहां से पहुँच रहे हैं और पैदल अपनी गाड़ियों को खड़ा करके ये कतारे जो आप देख रहे हैं ये समर्थकों की कतारे हैं सीमा और इसी के साथ अगर बात कर ली जाए तो कड़ा मुकाबला यहां पर देखा गया है और ये वही स्ट्रेशन है जहाँ पर पूरे सोनिपर डिस्ट्रिक्ट के जो तमाम विधानसवा सीट है उनकी मतगनना होने वाली है और अब महज कुछी देर में एक घंटे का समय पचा है जिसके बाद मतगनना जो है वो शुरू हो जाएगी और रुजान आने भी धीरे धीरे चकर है लेकिन जो निर्दलिये हैं वो भी काफी तोर पर यहाँ पर चकर देते कड़े तोर पर नजर आ रहे हैं गौंग्रिस ने जहाँ आपने पुराने कद्दावर नेता पर वरोसा जताया है कुलदीब शर्मा पार तो भाजपा ने मौजूदा विधाय का टिकेट काड करके देविंद्र कौशिक को यहां से उमीदवार बना दिया है तो क्या पूरा समीकरन बैठता इस वक्त नजर आ रहा है क्योंकि आप ग्राउंड जीरो पर मौजूद आप बहतर बता सकती है बिल्कुल सीमा अगर बात कर लिजाए गन्नोर सीट के तो यहां पर त्रिकोने मुकाबला जरूर देखा गया है लेकिन यहां पर जो निर्दलिय है इस बार हर्याना में सबसे जादा निर्दलिय देखे गए हैं जो पूरी तरह से अपनी ताकत जोंकते नजर आए हैं और यहां पर अगर गन्नोर सीट के हम बात करें तो जो निर्दलिय यहां पर है देविंदर काध्यान यहां पर निर्दलिय है जो कि चुनावी मैदान में है और उसने खासा परचार परसार जो है यहां पर किया है भारी भीड अपने साथ दिखाई थी लेकिन सीमा देखने वाली बात ये होगी कि देविंद्र काध्यान के साथ जो भीड मौजूद थी जो काफिले में लोग उनके चलते थे और जिस तरीके से सड़कों पर दूर दराज तक जो उनकी कतारी देखी जाती थी क्या वो वाकई में गन्नोर की जनता थी या फिर भार से बुलाए गई लो समर्थक उनके पीछे देखे गए थे और पर चार परसार का जो रविंद्र भाटी का राजस्तान में लोग से बाचुनाव में तरीका देखा गया था वही तरीका गन्नोर सीट पर यहाँ पर देविंद्र काध्यान का देखा गया है लेकिन उस वक्त वहाँ पर जब चुन बिलकुल देखा जाये तो कोंग्रिस परत्याशे के दोरा कोंगरिस के दोरा इस सीट पर काफी महनत की गई है पिंकियों और वो सीट देखने को भी मिली है जिस तरीके से रैली निकाली गई जननता के बीच में कांगरिस जुाती न असरा आए थी काफी खास यह सीट थी औ बात करते नजर आ रहे हैं मारे तमाम सहयोगी ग्राउंड जीरो से मारे साथ बने हुए हैं और वो जानकारियां भी साज़ा करते नजर आ रही हैं जहां आपको बता दे कि आप यहापर विदान सभा चुनाव की रिजल्ट की बाड़ी है और इस पर सभी की निगाहें ठीकी ह कुई हैं कि यह रिजल्ट किस तरीके से सामने आ सकते हैं हरियाना की 90 विदान सभा सीट के लिए आज यानि की मंगलवार के दिन सुबह 8 बजे से काउंटिंग शुरू हो जाएगी 22 जिलो में 93 काउंटिंग सेंटर बनाए गए हैं बाश्चापूर घुरुग्राम और पट और एक बर फिर से गन्नौर से हमारी सायोगी पिंकी धनकर हमारे साथ बनी हुई हैं पिंकी पूरी विवस्था हैं आपके पीछे नजर आ रहे हैं सुरक्षा को ले करके और आप यहां पर लगतार ये तस्वीरे भी दिखाती नजर आई हैं अगर संभव हो पाए तो जरा सुरक्षा कर्मियों से बाचीत करें आप और जाने की कोशिश करें क्या कुछ बड़ी चुनौती और क्या कुछ तयारी बिल्कुल स्रीमा अगर बात कर ली जाए तो अभी फलाल जो विवस्ता यहां पर बनी हुए है जिस तरीके से समर्थकों का आने का सिलसला जारी है ऐसे में जो यहां पर सुरक्षा कर्मी तैनात हैं वो किसी भी कीमत पर बात करने के लिए राजी नहीं होंगे क्योंकि फला सही बढ़ती हुई नजर आ रही है दूर दरास्त के गाड़ियां जो है यहां पर खड़ी है लोग अपनी गाड़ियों को यहां पर खड़े करके आगे बढ़ रहे हैं और यह समर्थक है तमाम पर्तियाश्यों के इसके लावा अगर सीमा बात कर ली जाए तो गन्नोर सीट करते हुए नजर आए क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छे से याद है लगातार यहां पर एक महिने से मैं चौपाल कर रही हूं और कई चौपाल मैंने सोनिपत में की हैं गन्नोर में की हैं जिसमें सिर्फ यही जानने को मिला है कि जो काम हुए थे वो 2019 से पहले ही हुए थे लोगों के फर्याद सुनी जाती थे उस जंता दर्बार को यहां की जंता काफी मिस करती नजर आई है बिल्कुल और ये तस्वीरे भी आपने बताई और ये जानकारियां भी आपने दी हैं पिंकी क्योंकि आप ग्राउंड जिरो पर काफी लंबे वक्त से महाँ पर मौझूद हैं आपने यहाँ पर पब्लिक उपीनियन भी जानने की कोशिश किया अब एक बार यहाँ पर पो काफी कुछ नुकसान दे या जो इस बार हो सकता है या समझा जा सकता है कि आखडे बदलते भी नजर आएंगे इसलिए काफी खुश भी है और ओवर कॉंफिडेंस भी नजर आ रही है जिस तरीके का कॉंफिडेंस कॉंफिडेंस ने पहले दिखाया था कि हम आम आदमे पार्टी के साथ गटबंदन नहीं करेंगे और अकेले ही अपने दम पर चुनाओ जो हैं वो जीत लेंगे यह कॉं यहां पर मैं मौझूद हूं यह सोनिपत है जो की जीटे करनाल बैल्ट कही जाती है यहां पर भी बिज़ेपी का रुजान जो है वो देखा गया था गन्नोर के अगर बात की जाए तो गन्नोर में परतियाशी को देखकर जिस तरीके से लोगों की परतिक्रियाय सामने आई है तो यहां पर यह सीट अलग हो सकती है इसी तरीके से अगर हम जजजरबादली की तरफ के बैल्ट के बात करें तो वहां पर कॉंग्रेस का रुज़ान जो है वो खासा देखा गया है अलग-अलग साइड में अलग-अलग रुज़ान देखे गए हैं और ऐसे में जो अभ पुरितरे से सही साबित नहीं हुआ था लिकिन वधान सबाथ चुनाओ में एकज़िट फोल ने जो नतीजें दिखाए हैं क्या वह वह वाकई में उसी तरीके से आते हैं या फिर बदल बढ़ा जो है इस एकज़िट फोल के नतीजों में इस बार भी देखा जाएगा यह कुछी देर में स्फष्ट होती जाएगी क्योंकि काउंटिंग जो है कुछी देर में शुरू होने वाली है उसके बाद रुजान आने का सलसला भी जो है वो देखा जाएगा उससे पहले तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं लोगों की भीड जो है उस तरफ आप देख रहे हैं जब हम यहाँ पर पहुँचे थे सुबह 5 बजे से ही यह दजारा यहाँ पर बना हुआ है और यह गाडियों की जो तादाद है वो लगातार बढ़ती जा रही है और अब चारों तरफ लगातार सिर्फ समर्थकों के आने का सलसला जा रही है जिसके लिए पुलिस परशासन झाक्त का बाइए, यहां पर एक बैरिकेटिंग की गई है, उसके पीछे भी एक बैरिकेटिंग की गई है, क्योंकि अब जो यह संख्या है, लोगों की समर्थकों की वो बढ़ते हुई जाएगे और जैसे जैसे रुजान आने लगेंगे, वैसे वैसे जशन का माहूल भी दे बिल्कुल और आपके आसपास काफी चुहल का अदमी नजर आ रही है क्योंकि आप सिर्फ एक घंटे का वक्त बचा हुआ है पिंकी ऐसे में तस्वीरे काफी कुछ खास हो जाएंगी पार्टी केंडिडेट भी पहुंचेंगे यहां पार जहां मतों की गंती होगी ताकि वो पहले इधर की तरफ एक बेरिकेटिंग की गई है और उससे पहले आगे भी वह देखी जा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं एक लाइन में जो जवान है वो तैनात हैं कि किसी और दकर से गारी को तो आगे नहीं जाने दिया जा रहा है, साथी साथ जो पैदल लोग जा रहे हैं, उनसे भी पूच ताज जो है, लोगों के गले में उनकी ID कार्ड है और किस विभाग से तालुक रखते हैं, वो ID कार्ड है जो समर्थक हैं, उनको भी थोड़ी पूच ताज करके ही आगे जाने दिया जा रहा है आप पीछे देखिए हर जिगह पर थोड़े-थोड़े कदमों की दूरी पर ही पुलिस और फोर्स जो है वो खड़ी है जो कि तमाम गाडियों पर नजर बनाए हुए है सीवा खास पात यहाँ पर यह है कि जो अधिकारी आ रहे हैं गाडियों में सरकारी गाडियों में जो अधिकारी आ रहे हैं वो अधिकारी भी अपनी गाड़ी जो है वो आगे नहीं ले जा सकते हैं उन अधिकारी की गाड़ी भी यहाँ पर साइड में पार्क करवाई जा रह हैं उनकी गाड़ी को भी यहां पर रुखवा लिया जा रहा है जैस हम दिखा दें आपको SDM की यह कार आई है और SDM की कार हो सकता है कि आगे जाए और आप देखें सिलसला जो है तमाम बड़े अधिकारियों का लगातार यहां पर जारी है SDM की यह कार है जो कि आगे जाने की अनुमती ने मिली है और उसके पीछे ही SDM की कार भी आप देख पा रहे हैं इसके लावा कई ऐसी सरकारी कारे आई हैं यहां पर जिनको साइड में खड़ा करवा दिया गया है और इनकी भी पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कितनी लेर की यहां पर जो है चैकिंग यहां पर की जा रही है और काफिला लगातार जा रही है वीडियो ग्राफी यहां पर इन काफिलों की करवाई जा रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं हर आने जाने वाली कारों पर बारिकी से तो नज़र रखी जा रही है वीडियोग्राफी भी उनकी करवाई जा रही है उसके लावा यह बैरिकेटिंग जो है यह काफी दूर से ही देखी जा रही थी यह कोई एक बैरिकेटिंग नहीं है पीछे ही रूट डाइवर्ट रजिया गया तो यहां पर पूरी तैयारे विदान सभा चुनाव के रजल्ट को ले करके और इस वक्त हमारे साथ वार रूम से हमारे सहयोगी आयूश चुत्रांस बने हुए आयूश ओवर टू यू तो बिलकुल आज है काउंटिंग का दिन और आज का इंतिजार आप हरियाना की जनता है वो बड़ी बेसबरी के साथ कर रही है या फिर आप य दो आयू झाले